Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम जानने वाले Redmi 9C के बारे में और Redmi 9A के बारे में, चार्जिंग के प्रॉब्लम के बारे में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते अब आज का टॉपिक चालू करते हैं। तो सबसे पहले हम आ जाना है हमारे बैटरी कनेक्टर पे। बैटरी कनेक्टर के देख लीजिए कुछ सप्लाई इस तरीके से गया हुआ है, तो आपको ये सब चीज़ें चेक कर लेनी है। ये हमारी चार्जिंग कंट्रोल आईसी है, तो इस तरीके से ये पूरे आईसी कंट्रोल कर रही है सभी चीज़ों को। आप देख लीजिए एक लाइन सीपीयू में गई हुई है ये वाली बैटरी कनेक्टर की, और एक लाइन गई है इसके अंदर, और इसके थ्रू होते हुए पावर आईसी में गई हुई है। तो ये हमारा हो गया वैसे बैटरी कनेक्शन का कनेक्शन। अब आ जाते हैं मेन मेन चार्जिंग टॉपिक पे। तो ये जो मेन आपको रेड वाली लाइन दिख रही है, कभी कई बार क्या होता है, ये ये जो ये दिख रहा है ये पार्ट निकल जाता है कनेक्टर का, इसकी वजह से भी चार्जिंग नहीं होता। तो आपको यहाँ से एक पत्ते से जंपर उठाना है ये पॉइंट से, और डायरेक्ट आपको मार देना है ये वाली आईसी पे, ये वाली आईसी पे, या तो यहाँ पे भी मार सकते हो आप, या तो यहाँ पे मार सकते हो। कई बार क्या होता है उधर से सप्लाई यहाँ तक के आता है, लेकिन यहाँ से सप्लाई यहाँ आगे नहीं बढ़ पाता है, तो उसके लिए आपको यहाँ से यहाँ पे एक जंपर बाईपास का मारना पड़ेगा। तो अब आ जाते हैं हमारा यूएसबी कनेक्टिंग पे। कई बार क्या होता है हमारा चार्जिंग फेक चार्जिंग शो करता है, तो उसका भी प्रॉब्लम कई बार ये इससे होता है। ये वाले जो पॉइंट है ये सीपीयू में जा रही है लाइन, तो आपको ये सब चेक कर लेना है। ये कंपोनेंट के थ्रू होते हुए जा रही है, कंपोनेंट तो कुछ ड्राई नहीं है, वह ख़राब नहीं हुए, ये सब आपको चेक कर लेना है। और ये जाते हैं सीपीयू में, ठीक है। तो अभी मैं आपको, आपका तो ये हो चुका है, मैंने बता चुका है आपको पूरे पॉइंट। तो अभी इसके हम आ जाते हैं नीचे यूएसबी चार्जिंग सेक्शन पे। तो ये हमारा प्लस वाला पॉइंट ये वाला है, फर्स्ट नंबर का चार्जिंग का, जो यहाँ जा रहा है इसमें, और ये कुछ चार्जिंग की टिप है, ये आपको सब चेक कर लेनी है। और ये माइक के कनेक्शन है, तो ये सब आपको चेक कर लेना है। इसी तरीके से ये वीडियो है, अगर आपको कुछ और देखना है तो ये देख लीजिए। तो अगर अभी तक के आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, चैनल जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन ज़रूर दबा लीजिए। तो चलिए अब मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई और दूसरे टॉपिक में वीडियो बनानी है तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। चलिए मिलते हैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.